इंडी गटबंदन के पक्ष में मजबूत लहर 150 सीटों तक सिम्टे की भाजपा आप दीख रहे हैं दखबरदार न्यूस ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार राहूल गांधी ने प्रेस कॉन्फरेंस में बोला बीजेपी पर हमला गाग्यबाद के कोश्रामबी सित रेडिसन ब्लू होटल में बुदवार को INDIA गडबंधन की कॉंग्रेस प्रत्याशी डॉली शर्मा की समर्थन में कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी और समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो अकिलेश यादव ने सयुक्त प्रेसवारता को संभूदित किया इस दोरान अकिलेश यादव ने कहा कि पश्टिम से चल रही हवा यूपी और देश में बदलाव लाएगी और इंडी गडबंधन गाज्याबाद से गाज़िपूर तक क्लेंस हुई प्रहेगा कॉंग्रेस नेता राहूर गांधी और समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो अकिलेश यादव ने कहा कि पश्टिम से चल रही हवा यूपी और देश में बदलाव लाएगी और इंडी गडबंधन गाज्याबाद से गाज़िपूर तक क्लींस हुई प्रहेगा लूट और जूट एंडीय गडबंधन की पहचान बन गया है उन्होंने कारीकरताओं से अफील करती हुए कहा कि एक भी वोट बटना पाए मद्दान करें साफधान रहे बूत की चौकीदारी करें कॉंग्रस नेतर और गांधी ने कहा कि ये विचाधारा का चुनाव है इंडीय गडबंधन समिधान और लोगतंत्र की रक्षा कर रहा है विरुज़कारी महगाई भागिदारी हमारी मुद्धे हैं पीम मोदी समुद्र के नीचे चले जाते हैं या आसमान में चले जाते है उन्हें मुद्धो की परवा नहीं है जिले में पीम मोदी कर चुके हैं रोट्शो मालूम हो कि लोगसभा चुनाव का बिगुल वजे कई दिन भी चुके हैं भाषपा प्रत्याश्वी के समलतन में पीम मोदी रोट्शो कर चुके हैं उनके साथ मुख्यमंत्री योगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें